दोस्तों, आप सबकी मुझे बहुत कमेंट आ रही थी कि कैसे हम अपने blackhead whiteheads को रिमूव करें, वो भी पेनलेस तरीके से। सबसे पहले तो हमें blackhead whiteheads होने नहीं देना चाहिए। जब भी आप कहीं बाहर जाते हैं, धूप से आते हैं, पोल्यूशन से आते हैं, तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि आपको अपनी स्किन को स्क्रब ज़रूर करना है। कोई मार्केट वाला स्क्रबर आप ले लीजिए या फिर मैं रेकमेंड करूँगी घर की चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। आप ले लीजिए एलोवेरा जेल और शुगर, दोनों चीज़ों को मिक्स करके अपने चेहरे पर अच्छी तरीके से नेचुरल तरीके से स्क्रब कीजिएगा। इससे अच्छी चीज़ तो कोई हो ही नहीं सकती। अच्छे से स्क्रब आपको करना है अपनी नोज़ की तरफ, अपनी स्किन की तरफ, फोरहेड पे, जहाँ पर भी आपको blackhead whiteheads की परेशानी होती है वहाँ वहाँ पर अच्छी तरीके से स्क्रब कीजिएगा। ऐसा करने से फ्यूचर में आपको blackhead whiteheads की परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। आज हम केवल और केवल एक ही इंग्रेडिएंट से हम अपने blackhead whiteheads को जड़ से रिमूव करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और वो कौन सा इंग्रेडिएंट है? वो है फेविकॉल। जी हाँ दोस्तों, फेविकॉल आज का हमारा हीरो इंग्रेडिएंट है जिसके इस्तेमाल से हम अपने blackhead whiteheads को पेनलेस तरीके से निकाल सकेंगे। सब कुछ पूरा प्रोसीजर इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगी, तो ध्यान से ज़रूर देखिएगा बिना स्किप किए। एंड में आपके साथ मैं रिजल्ट भी शेयर करूंगी। दोस्तों, फेविकॉल जो है आप अच्छी तरीके से अपने blackhead एरिया एरिया पर अप्लाई कर दीजिए और ये आपके स्किन के लिए हार्मफुल भी नहीं होता है। आपने देखा होगा दोस्तों, जब भी आप ड्राइंग करते हैं, आर्ट एंड क्राफ्ट करते हैं, तो हमेशा फेविकॉल हमारे स्किन पे यहाँ वहाँ लगता रहता है, लेकिन फिर भी हमारे स्किन पर कोई इफेक्ट नहीं देता है। चलिए तो अब देख लेते हैं इससे हम कैसे अपने blackheads को रिमूव करेंगे। आपको एक थिन से लेयर अप्लाई करनी है अपनी blackheads के ऊपर। हम पील ऑफ मास्क भी लगाते हैं अपने चेहरे पर, लेकिन जब आपने देखा होगा जब भी हम उसको निकालते हैं ना, काफ़ी ज़्यादा हमें पेन होता है। तो आपको फेविकॉल से बिल्कुल भी यहाँ पर पेन नहीं होने वाला है। वैसे तो मैंने अपने चैनल पे blackhead whiteheads को रिमूव करने के बहुत सारे अलग अलग ऑप्शंस आपको बताए हैं और बहुत लोगों ने उसको ट्राई किए हैं, आपको पसंद भी बहुत आए हैं। इस वाले तरीके को भी आप ट्राई करके देखिएगा, ये तरीका भी आपको बहुत पसंद आएगा। तो आपको इसकी एक थिन लेयर अपने blackhead whiteheads की जगह पर अप्लाई करनी है।
तो जो हमारा नोज़ वाला एरिया है वहाँ पर सबसे ज़्यादा डिपॉजिट होता है blackhead whiteheads का, तो वहाँ पर आप ज़रूर लगाएं। नोज़ के साथ साथ यदि आपको चिन पर भी blackheads whiteheads की परेशानी है तो वहाँ पर भी आप इसे अप्लाई कर दीजिए। बस आप अच्छी तरीके से आपको लगा करके जो ईयरबड्स होता है ना वो आप ले लीजिए, ताकि आप पूरे नोज़ पर इसे अच्छी तरीके से फैला सकें। स्प्रेड हम इसलिए कर रहे हैं ताकि इसकी थिन लेयर अच्छी तरीके से हमारे नोज़ पर लग जाए और इवनली ये स्प्रेड हो जाए। अब स्प्रेड करने के बाद ना आपको रुक जाना है कम से कम पाँच से सात मिनट तक, जब तक ये जो फेविकॉल है अच्छी तरीके से सूख जाए। तो आपको इसको सेमी ड्राई नहीं करना है, पूरा ड्राई करना है। ये एक बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी दोस्तों, झटपट वाली रेमेडी है, बहुत आसान है, कोई भी इसको कर सकता है। करके देखिएगा, ये रेमेडी आपको बहुत पसंद आएगी।
अब इसको बस आपको कर लेना है ड्राई। फाइव मिनट्स बाद आप देख सकते हैं फेविकॉल जो है बिल्कुल ड्राई हो गई है, ट्रांसपेरेंट हो गई है। अब हम इसको पील ऑफ कर लेते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से आसानी से ये पील ऑफ हो जाएगा और आपको पेन भी नहीं होगा। दोस्तों, मेरी इस वीडियो को दुनिया के किस कोने से आप देख रहे हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपका नाम, आपकी जगह का नाम, ताकि अगली वीडियो में मैं अपनी वीडियो देखने के लिए आपको थैंक्स बोल सकूँ। थोड़ा भी अगर ग्लू जो है यहाँ वहाँ लग रहा है या फिर लगा हुआ है तो वहाँ पर से आप उसको हटा दीजिए। तो जैसे जैसे मैं इसको पील ऑफ कर रही हूँ आप देख पा रहे होंगे जितने भी blackhead whiteheads हैं बिल्कुल क्लियर हो गए हैं और आपको कुछ भी मेरे नोज़ पे नज़र नहीं आ रहा होगा। तो मैं आपको बहुत क्लोज़अप से बता रही हूँ ताकि आपको भी आइडिया लग जाए। तो दोस्तों, बिल्कुल लाइव रिजल्ट मैंने आप लोगों के साथ में इसका शेयर करा है। थोड़ा भी जितना बहुत ग्लू यहाँ वहाँ लगा हुआ है इसको निकाल दीजिए। इसको लगाने से पहले मेरी नोज़ जो है थोड़ी रफ़ लग रही थी। अब मैं खुद फील कर पा रही हूँ कि मेरी नोज़ जो है काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट स्मूथ हो गई है। मैं अपने स्किन को स्क्रब नहीं करती तो मेरे को थोड़े थोड़े से जो है blackhead whiteheads आने लगते हैं। तो मैं काफ़ी ज़्यादा बिजी चल रही थी, उसकी वजह से मैंने जो है स्क्रबिंग भी नहीं करी थी। 10 से 15 दिन हो चुके थे और मेरे नोज़ पे भी blackhead whiteheads आना शुरू हो गए थे। तो मुझे अपने नोज़ वाले blackheads निकालने ही थे, तो मैंने सोचा क्यों ना ये वाली रेमेडी आप लोगों के साथ में शेयर करूँ। तो इतनी आसान सी ट्रिक मैंने आपके साथ में आज शेयर करी है, जिसके एक ही बार के इस्तेमाल से आपके सारे blackhead whiteheads जड़ से रिमूव हो जाएंगे। उसके बाद आप चाहें तो अपने नोज़ को पानी से आप वॉश कर लीजिए, ताकि गम जो है थोड़ा मोड़ा यहाँ वहाँ लगा भी होगा तो निकल जाएगा। दोस्तों, इस रेमेडी को आप भी ज़रूर ट्राई करें। रेमेडी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। साथ ही वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।